हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का Kitchen Magic by Sushma में स्वागत है। तो आज जो हम रेसिपी लेके आए हैं वो है गाजर का हलवा, जो हम एकदम पारंपरिक तरीका से बनाएंगे, जो बनाना भी आसान है और स्वादिष्ट तो होता है। घर में बड़े बच्चे सब गाजर हलवा बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए मिलके बनाते हैं। अगर आप पेज पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि मेरा रेसिपी का हर नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंचे। और जो फ्रेंड्स पहले से मेरे चैनल पे जुड़े हैं वो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। Thank you. ये सीजनेबल रेसिपी है। तो गाजर के हलवा के लिए कभी भी अगर आप गाजर लें तो लाल वाला ही लें और ना ज़्यादा मोटा और ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, मीडियम में लेंगे तो वो घिसने में भी आसान होती है और वो सॉफ्ट भी बनता है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है तीन बड़ा चम्मच घी। अब गाजर मैंने पहले घिस के रखा था। तो एक टिप्स मैं बताना चाहूँगी आप लोगों को, जब कभी भी आप लोग गाजर का हलवा बनाएं तो गाजर घिसने से पहले छील के धो के दो से तीन घंटा आप सूखने के लिए रख दें, क्योंकि जब गाजर सूख जाती है तो हमें घिसने में आसानी होती है, नहीं तो गाजर गीला रहता है तो हाथ से फिसलता है, फिर हाथ में लगने की भी डर रहती है। तो इसके लिए जब कभी भी आप लोग गाजर घिसें तो पहले धो के सूखने के लिए रख दें तो अच्छा रहता है। और पता नहीं आजकल लोग कुकर में सीटी लगा के गाजर का हलवा बना लेते हैं। पर्सनली मुझे नहीं अच्छा लगा, मैंने ट्राई किया था लेकिन मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। तो जब कभी भी मैं बनाती हूँ तो इसी तरीक़ा से बनाती हूँ, आप लोग भी इसी तरीक़ा से बना के देखिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। थोड़ा मेहनत नहीं है, घिसने में थोड़ा टाइम लगती है। तो डेढ़ किलो गाजर घिसने में मुझे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लग गए। आराम से घिसना है, अपने घर में है तो कोई घाई घाई नहीं होती है, तो आप लोग भी आराम से कीजिएगा। तो मैंने गाजर पाँच से सात मिनट के लिए पका लिया है। अब इसमें मैं डालूँगी दूध। मैंने आधा लीटर के करीब दूध डाला है। आप जब पारंपरिक तरीक़ा से गाजर का हलवा बनाएंगे तो दूध ज़्यादा इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि दूध में जो अभी ये गाजर पकेगी तो उसका सॉफ्टनेस भी ज़्यादा आएगी और उसका टेस्ट भी कुछ अलग अच्छा ही आता है। तो ज़्यादातर दूध का ही इस्तेमाल, आज हम खोआ का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब मैंने लिया है एक कप Milk powder. अगर आप Milk powder नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, इसके बदले में आप एक लीटर दूध डाल दीजिएगा तो बात बराबर ही होगी, स्वाद वही आएगी।
तो अब इसे मुझे लो मीडियम में ही चलाते जाना है, क्योंकि गाजर सॉफ्ट होता है तो नीचे से लग सकती है। तो मुझे आराम से चलाते हुए इसे पकाना है। तो गाजर ज़्यादा लिया है मैंने, आप लोग को लगेगी पार्टी होने वाली है, ऐसा नहीं है। मेरे घर में गाजर का हलवा सब बहुत पसंद करते हैं। मेरे घर में क्या सभी जगह लोग बहुत पसंद करते हैं, तो इसके लिए मैं ज़्यादा ही हमेशा बनाती हूँ। टाइम और मेहनत तो बराबर ही लगना है, तो क्यों नहीं गाजर का हलवा थोड़ा ज़्यादा ही बनाया जाए। यही सोच करके जब कभी भी मैं गाजर लाती हूँ तो डेढ़ किलो से दो किलो तक ही लाती हूँ, ताकि सब आराम से दो से तीन दिन तक खाते हैं। तो देखिए लो कम करके मुझे इसे अच्छे से चलाते जाना है, क्योंकि दूध को आराम से धीरे से पकाना है तो उसका टेस्ट है ना खोआ से भी अच्छा आता है। अब आराम से लो कम करके हमें इसे पकाना है। तो अब हम डालेंगे करीब डेढ़ कप के करीब चीनी डालेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। डेढ़ किलो गाजर में डेढ़ से पौने दो कप डालते हैं। ये गाजर खुद भी मीठा होता है रेड वाला, तो इसमें थोड़ा मिठास कम की ही ज़रूरत होती है। तो आराम से हम फिर इसको चलाते रहेंगे, नीचे से लगना नहीं चाहिए। तो आप लोग ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हो, वीडियो कहाँ से देख रहे हो, मुझे कमेंट में बताएँ, मुझे अच्छा लगेगा। मैं आप सभी को ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो हमें गाजर को चलाते रहना है। तो हम बना रहे हैं आज ट्रेडिशनल अंदाज से बना रहे हैं, तो थोड़ा टाइम तो लगेगी, हम शॉर्टकट नहीं अपनाएंगे, इसके लिए वीडियो थोड़ा बड़ी हो जाएगी। तो आप लोग पूरा ज़रूर देखें। लास्ट में मैं और एक टिप्स बताने वाली हूँ। तो इसके लिए चलाते हुए मुझे करीब पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। चीनी डालने के बाद गाजर पानी छोड़ने लगता है, तो वो थोड़ा जलने में पकने में टाइम लगती है। लेकिन देखिएगा जब तक धीरे धीरे चीनी का पानी सोखेगा तो कलर भी बहुत मस्त आने लगेगी। जितना हम पकाते जाएंगे तो देखिएगा गाजर का हलवा का कलर कितना अच्छा होता जा रहा है। तो धीरे धीरे करके लो कम करके ही मुझे इसे चलाते रहना है। तो देखिए कम से कम 25 से 30 मिनट हो गई है। तो अब हम ड्राई फ्रूट्स का तैयारी कर लेते हैं। आप पहले भी कढ़ाई में ड्राई फ्रूट्स फ्राई कर सकते हैं, मैंने पहले नहीं किया। तो एक बड़ा सा कोई भी बर्तन ले लेंगे, मेरा करछी बड़ा है तो मैं वो ले रही हूँ। तो उसमें हम ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए अब हम डाल रहे हैं एक चम्मच के करीब Elaichi powder. गाजर के हलवा में Elaichi powder बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, उसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। तो फिर से हमें इसे चलाते जाना है।
तो देखिए कितना अच्छा कलर हो गया है। तो अब हम करछी में लेंगे एक चम्मच के करीब घी। घी मेरा घर का बना हुआ है, आप लोग घी का भी रेसिपी मेरे चैनल पे देख सकते हैं। बहुत ही लाजवाब घी का रेसिपी है मेरे चैनल पे। अब इसमें हम डाल रहे हैं किशमिश। तो गाजर के हलवा में ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ काजू, बादाम और किशमिश ये तीन ही आप डालें तो भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बाकी आप अपने पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं। तो देखिए घी गरम करके उसमें काजू और बादाम डाल देंगे और उसको 10 से 15 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। और ज़्यादा फ्राई मत कीजिएगा, नहीं तो वो कड़वापन आ जाती है, तो वो टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो इसके लिए अब देखिए लाजवाब गाजर का हलवा बनके तैयार है। अगर आप पारंपरिक तरीके से ऐसे बनाएंगे तो थोड़ा टाइम तो लगती है, लेकिन डिश जो है ना वो लाजवाब बनती है। तो जब कभी भी आप लोग भी बनाइएगा तो इसी अंदाज से बनाइएगा, बहुत ही लाजवाब गाजर का हलवा बनेगी। तो देखिए अब मैं सर्व कर रही हूँ। तो प्लेट में गाजर का हलवा लेके ऊपर किशमिश, थोड़ा ड्राई फ्रूट्स डाल के आप सर्व करिएगा, सब बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।